आज इस वीडियो में हम लोग CLAT 2022 के आप्लिकेशन के बारे में डिसकस करेंगे इस वीडियो में मैं step by step application form भरने वाला हूँ अगर कोई परिशानी है आपको कैसे application form भरने में कोई परिशानी आ रही है तो description में जो link है वहाँ पे जाना है और वहाँ पे contact us में जाना है करना है वहाँ पे आपको लिखना है CLAT 2022 और उसके आगे आपको लिखना है IAS paper इसे सर्च करेंगे जैसे सर्च करेंगे आप देख सकते हैं CLAT UGPG दोनों का application start हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं CLAT 2022 इस पे click करेंगे जैसे ही आप इस पे click करेंगे नाय टाइब में जाएंगे यहाँ पे देख सकते हैं CLAT 2022 और यहाँ पे आप देख सकते हैं application started तो CLAT 2022 का application start हो गया है CLAT 2022 application start हो है 1st January 2022 को CLAT examination dates announced हो चुके है examination 8 में को होगा meanwhile आपसे request है कि जो सामने आपके form में यहाँ पे भर दीजिए अपना full name, email address, contact number, कौन से शहर से हैं, कौन से city से हैं, कौन से course में interested है, law में interested है तो law पे click करना है यहाँ पे law पे और highest qualification आपके 12 लिख के get free counseling पे click करना है उसके बाद क्या होगा CLAD से related जो भी updates होंगे, आपको email और SMS के साज यह free of cost मेलती रहेंगी तो अगर form भरने के कोई परिशानी होती ही गलती होता है, तो आपको form गलत तरीके से नहीं बरना है, सही तरीके से ही बरना यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी information भी गई है यहाँ पे लिखा click here to check application details, यहाँ पे इस पे click करेंगे, नहीं टाइब में जाएंगे, CLAD 2022, application form release हो गया, click here to check apply, यहाँ पे आप इस पे click करेंगे, नहीं टाइब में जाएंगे, आप application date open हो, click here for registration पे click करना है, पहले इमार क्लिक करना है, यहाँ पे अपना नाम लिखना है, email number लिखना, email address लिखना, password और confirm पार, click click करना है, okay, तो मैं यहाँ पे एक आप सेंबल form भर रहा हूँ, मैं यह pause कर रहा हूँ video, alright, तो मैंने register कर दिया है, यहाँ पे, account create हो गया है, यहाँ पे OTP आएगा, alright, तो मैंने यह सारी चीज़े कर दिया, यहाँ पे दो options आते हैं, प्लिक करता हूँ, apply for class, okay पे click करना है, जैसे ही okay पे click करेंगे, सारी details आपको भरनी है, यहाँ पे नाम बेगरा भरना है, date बेगरा, यह सारी details भरनी है, कोई परिशानी है, description में link है, वहाँ पे open करके appointment book करना है, और यहाँ हम लोग आपकी help करेंगे, पुरा form भर के देंगे आपने qualifying examination details लिखने है, preferences लिखने है, आपनी कौन से test center चाहिए आपको, और यहाँ पर reservation लिखना है, कौन से reservation कहाँ पर है, यहाँ पर आप select कर सकते हैं, तो जो भी आपको चाहिए उस तरह से आप इसमें लेख सकते हैं, अगर आपको चाहिए तो अगर यहाँ पर जो भी चा करना है, action पर click करना है, और जैसे हिस सारी चीज़े करेंगे, उसके बाद हो गई, और yes पर click करना, कनफर्म पर क्लिक करना, yes पर click करना है, और now पर पर क्लिक करना जैसे पेनओ पर क्लिक करेंगे आपको यहां पर पूछेगा कि आपका email address क्या है तो जो भी आपका email address है वो डालिए यहां पर पूछ रहा है कौन से payment method यूज करना चाहते हैं तो मैं यहां पर netbank कर वो statement का select करता हूँ पे पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप यहां पर जाएंगे 18% 16 रूपीज convincing charge है GST convincing charge के ऊपर लगेगा और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर अपना username डालना है password डालना है this is how you have to fill the application form वीडियो चार मिनट का ही हो रहा है परिशानी है we will be going to help you for sure जो भी related doubts है हम clear करेंगे आपके thank you so much for watching